हेलो फ्रेंड्स, आज टॉपिक क्लियर करते हैं mosfet. ये जो देख रहे हैं आप, ये एक mosfet है, एन चैनल पी चैनल हो सकता है। आज के बाद आपको ये डाउट नहीं होगा कि ये काम कैसे करता है। आप किसी भी सर्किट में इस mosfet को लगाकर काम करा सकते हैं। तो देखते हैं किस प्रकार से इसके पिन कैसे काम करते हैं, कैसे इसी के हिसाब से आप सर्किट डिजाइन कर सकते हैं। केवल आपको सपोर्ट करना है लाइक एंड कमेंट्स के साथ। अगर डाउट है तो कमेंट्स कीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। तो इसे देखते हैं। सबसे पहले समझते हैं ये डायग्राम। ये सिंपल एन चैनल mosfet हम ले रहे हैं एग्जाम्पल के लिए, आप पी चैनल भी ले सकते हैं। वो आपको बताएंगे डिटेल में किस कंडीशन में आपको पी चैनल यहाँ यूज करना है। गाइस, एन चैनल कोई भी mosfet हो सकता है, इसके वोल्टेज पे डिपेंड करता है, डेटा शीट पे डिपेंड करता है, इसके स्पेसिफिकेशन पे डिपेंड करता है कि उसका नंबर क्या है। ये आपको ध्यान नहीं देना। आपको अगर 40 वोल्ट, 50 वोल्ट, 1200 वोल्ट तक के mosfet आपको मिल सकते हैं। अपने सर्किट के अकॉर्डिंग ही आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं काम कैसे करता है। गाइस, अगर मेरे पास कोई वोल्टेज है, वो वोल्टेज है पॉजिटिव। अगर मेरे पास वोल्टेज है और मैंने ये वोल्टेज यहाँ पे या फिर यहाँ पे, ये जो आप देख रहे हैं ये Drain होता है और ये Source होता है और ये Gate होता है। गाइस, अगर मेरे पास सपोज 12 वोल्ट है और मैंने 12 वोल्ट प्लस 12 वोल्ट यहाँ पे कनेक्ट कर दिया और मुझे इस mosfet की हेल्प से स्विचिंग या फिर एम्पलीफिकेशन कराना है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो वायर होता है 12 वोल्ट का बैटरी का, जैसे ये आप देख रहे हैं 9 वोल्ट का है, तो ये इसका वायर मैंने Drain पे कनेक्ट कर दिया। अब जैसे ही यहाँ पे वायर कनेक्ट हुआ तो ये एक्चुअल में Source के थ्रू अभी नहीं निकलेगा, ये तब निकलेगा जब आप Gate पर पॉजिटिव दे दोगे कुछ वोल्टेज, चाहे 1 वोल्ट या फिर 2 वोल्ट या फिर 0.5 वोल्ट। आप किसी सेंसर की हेल्प से भी दे सकते हैं या फिर किसी रेजिस्टेंस की हेल्प से दे सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर आप अगर वोल्टेज दे दोगे तो इसे पता लग जाएगा कि ये जो Drain पे जो वोल्टेज है ये Source तक आपको पास आउट करना है। तो इस तरह से ये काम करता है। अभी समझिए फिर से, अगर यहाँ पर आपने कोई वोल्टेज दिया है जिसकी स्विचिंग करानी है और Source तक आपको भेजना है, तो यहाँ पर आपको हल्का सा वोल्टेज देना होता है, प्लस वोल्ट, प्लस वोल्ट यहाँ पर जैसे ही आपने दिया तो जो वोल्टेज Drain पे होता है वो Source के थ्रू गुजर जाता है। तो आइए इसे समझते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। अगर मेरे पास एक बैटरी है और ये बैटरी है गाइस 9 वोल्ट की ले सकते हैं आप, 12 वोल्ट की ले सकते हैं, 40 वोल्ट की ले सकते हैं, कोई भी बैटरी आप ले सकते हैं। ये पॉजिटिव है और ये सपोज 12 वोल्ट की मेरे पास बैटरी है और मुझे यहाँ पर एक एलईडी चलाना है, ये 12 वोल्ट का है, तो यहाँ पर मैं एक रेजिस्टेंस लगा देता हूँ ताकि एलईडी ख़राब ना हो, ऐसे आप समझ सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपको ये डायरेक्ट बैटरी से चलाना है तो यहाँ पर आप ये वायर कनेक्ट करोगे तो ये ग्लो करेगा, सिंपल सी बात है, ग्लो करेगा। आप चाहे तो यहाँ switch ही लगा सकते हैं, लेकिन बात है mosfet की, तो mosfet आज यूज़ करते हैं यहाँ पर स्विचिंग कराने के लिए। तो mosfet के अंदर 3 terminals होते हैं गाइस। तो आपको किस प्रकार से करना है, ये जो वायर आप देख रहे हैं, ये वायर ये आपको पॉजिटिव पे कनेक्ट करनी होती है एन चैनल में। एन चैनल mosfet है तो यहाँ पर आपने पॉजिटिव पे कनेक्ट कर दिया और इसके थ्रू इसके थ्रू आपको यहाँ पर ये कनेक्ट करना है Source से। तो गाइस जब भी ये यहाँ पर वोल्टेज आप दोगे किसी वायर से या किसी सेंसर से तो ये इसे पास आउट कर देगा। जो बैटरी का वोल्टेज होगा पॉजिटिव, ये इस तरफ पास आउट होके सर्किट को पूरा करेगा, यानी कि कंप्लीट करेगा। Then हमें डिजायर आउटपुट मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर नेगेटिव कर देते हो, अगर Gate पर आप एक बार नेगेटिव कर देते हो तो ये ऑफ हो जाता है, यानी कि पॉजिटिव पे यह mosfet ऑन होता है और नेगेटिव जैसे Gate पे टच करते हो तो ऑफ हो जाता है। इसके थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। एक छोटा सा सर्किट हमने बनाया है, इसके पॉजिटिव नेगेटिव इसमें कनेक्ट करते हैं। गाइस अभी जो रेजिस्टेंस आप देख रहे हैं ये हमने Gate के थ्रू निकाला हुआ है, यानी कि Gate पे ये रेजिस्टेंस लगाया प्रोटेक्शन के लिए। अभी मैंने यहाँ पर टच किया है नेगेटिव तो ये ऑफ है, और अगर मैं यहाँ से ही इस Gate पे पॉजिटिव टच करता हूँ तो ये ऑन हो जाता है। आप देख रहे हैं ये ऑन हो चुका है। ये चाहे आपने वायर हटा भी दिया तो ये ऑन ही रहेगा तब तक कि इस पर नेगेटिव नहीं आता। अब नेगेटिव आ गया तो ये ऑफ हो गया। अगर पॉजिटिव आपको देना है यानी कि ऑन करना है तो ऑन कर सकते हैं एक रेजिस्टेंस के थ्रू। इसकी प्रोटेक्शन के लिए रेजिस्टेंस यूज़ होता है। गाइस आप जो देख रहे हैं इस सर्किट के अंदर, इस सर्किट में आप पी चैनल भी यूज़ कर सकते हैं, बट कंडीशन होगा पी चैनल आपको नेगेटिव साइड करना है, क्योंकि पी चैनल के अंदर जो Drain होता है वो नेगेटिव साइड कनेक्ट आपको करना होगा, then ये बल्ब में यूज़ करना होगा। और जब भी आप यहाँ पर नेगेटिव वोल्टेज दोगे तो ये ऑपरेट करेगा, पॉजिटिव दोगे तो ऑफ हो जाएगा। इस तरह से ये काम करता है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।